हेलो एवरीवन वेल्कम बाग तो माई यूट्यूब चैनल नर्सिंग टू नॉस है आप सभी की प्रिपरेशिन फोर बीर्सी ओनर्स नर्सिंग इंटर्स एक्जाम अच्छे से ही चल रही होगी और आज की वीडियो का टॉपिक है हमारा जीक का स्लेबस क्योंकि अभी तक हमने प्रिजिक्स केमिस्ट्री और बायो के सारे इंपॉर्टिंट चैप्टर उनकी प्रियॉर्टी वाइस देख लिया है लास्स अमार सब्जेक्ट बच गया है जो कि आपके पारमेडिकल में भी आएगा और इंस्पेरसी नर्सिंग इंटर्स एक्जाम में भी आएगा और किसी भी स्टेट कोशन होते हैं जो गिके से रिलेटे आते हैं तो चुरीए देख लेते हैं कि हमारे जीके के अंदर क्या क्या स्लेबस आता है तत्ससे पहले देखेंगे जो हमारे जीके का स्लेबस है उसको हमने कुछ इस तरह से डिवाइए एक आपके आती नहीं में आपके बताउं है कौन कौन से topic cover करने क्योंकि reasoning के अदर बहुत साए topics आते हैं तोस topics में आपका अदर आते हैं then हमारी आती है math math में आपको ज्यादा vast math में आती है जो basic math इती है उसके basic math कोई हमें 6-7-8 में बड़ा है उसके basis पे question आते है then आपका आता है journal knowledge ठीके तो general knowledge में आपको भही same question आता लाइक इंडिया's largest river क्या है, world's largest जो भी चीज़े होती है तो क्या है, आपके solar system में कितने planets है, किसके कितने sun है, moon है ऐसे वाले questions जो होते है वो आपके GK में कवाल हो जाते है इसके रावा फे और भी चीज़े आती है जैसे आपका current affairs तो current affairs में क्या होगा, जो भी आपकी recently one years के अंदर जो भी चीज़े हुई, वो आपकी current affairs है ठीक है, अभी recently आपको G20 summit होगा तो उससे related आपकी questions आ सकते है इसके बार भी आपको कुछ quality या आपकी कोई history या आपकी sports इन से related भी आपके, जो cms है वो आपका GK के अंदर included है अब हम देखने जाए, what are the topics जो आपके GK के अंदर cover होते है और यह जितने भी topics हैं, यह सारे topics के जो आपको test है या questions है वो आपको हमारी जो test series है, nursing to norset की जो आप है आपको वो download करके आपके check out कर सकते हो एक हमने proper test series बनाया है, जो complete है, जिसमे physics, chemistry, bio and GK है और वो test series आपको nursing to norset के आपके मिल जाएगी जिसमें यह सारे topics के आपको questions, test, facts, सब कुसमें तो topics देख रहेते हैं, first is our percentage based questions तो यह आपको math से रिलिखे रहे है, then blood relation यह बहुत most common है एक question पका आपके exam में आता है, then number series से भी एक से दो question आता है आपके exam में odd one out का भी last time हमारा question था, यह जो odd one out हो किसी भी topic से रिलिखे हो सकता है, बस आपको एक odd one out select करना होता है next हमारा seating arrangement, इस पर भी आपका हमेशे question आता है, then distance and direction के ओपर question आता है, coding, decoding होता है, order and ranking, syllogism यह सारे topics से इनके अलावब और भी topics हैं जो देखते हम, next हमारा analogy है, इससे भी आपके questions आते है, then cube, cube and dice, dice के ओपर भी mostly question आई जाता है sports related question है, जो भी आपका recently sports related, अगर कोई भी data है, तो आपको पता होना चाहिए, then हमारा pattern based question है, तो pattern पे तो यह question जरूर आता है, किसी भी टाइप का pattern पोच के आप से next pattern पोच सकते हो, next हमारा wind diagram, last year भी wind diagram से question आया था, then wind diagram बहुत important है, current of years तो मैंने आपको बताई गिया, within one year, ए आपके world में या फिर India में हुई है, वो सारी आपके लिए important है, आगर आप उसको पढ़ना चाहते हो, और वो 10 questions आप complete write करना चाहते उसके लिए, then next हमारा India's largest और world's largest, तो यह भी आपका GK के अंदर ही आजाता है, then next हमारा computer related question, तो बहुत बार computer से भी related question आप से पूछते है, क इनके लावा भी 2-3 topics ऐसे होंगे, जिनसे question आ सकता है, but mostly यही है, कि जो भी आपका syllabus है, जो भी आपका paper है, जो भी आपके questions है, वो सिफ इनसे ही आने वाल है, तो all the best, अभी आपको 90 questions पर focus करना है, बाखी के 20 questions के लिए आप नसीं टुनासेट के आप पर यह सारे questions के test, plus इम आपके लिए, टीक केर